नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
भारतीय वायुसेना में अग्निवीर वायु बनने का मौका, आवेदन शुरू। भारतीय वायुसेना ने 2024 के अग्निवीर वायु में भर्ती की तिथि की घोषणा कर दी है। भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन गुरुवार से शुरू हो गया है। 17 अगस्त रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। इसकी भर्ती के लिए ऑनलाइन परीक्षा 13 अक्टूबर से शुरू होगी। भर्ती से संबंधित अधिसूचना आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। 27 जून 2003 से 27 दिसंबर 2006 तक जन्मे उम्मीदवार भारतीय वायुसेना के अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी के अनुरूप अग्निवीर वायु में भर्ती के लिए अभ्यर्थियों की आयु की गणना होगी। शैक्षणिक योग्यता के अंतर्गत बारहवीं कक्षा या इसके समकक्ष परीक्षा विज्ञान संकाय में गणित, भौतिकी और अंग्रेजी विषय के साथ एवं कला तथा वाणिज्य संकाय में किसी भी विषय के साथ पचास फीसदी अंक के साथ उत्तीर्ण हो। वहीं अंग्रेजी विषय में भी पचास फीसदी अंक होना अनिवार्य है। आदिवासी नेता subhas Munda की हत्या के विरोध में झारखंड बंद। आदिवासी नेता subhas Munda की निर्मम हत्या के विरोध में आदिवासी संगठन के लोग 11 बजे रांची बंद करने सड़क पर उतरे। नारो बाजार टांड के पास रांची गुमला मार्ग को जाम कर दिया। दलदली चौक को ग्रामीणों ने सौ रख कर जाम कर दिया। बंद समर्थकों ने पिस्का रेल क्रॉसिंग पास जाम किया और आगजनी भी की है। वहीं रेलवे सुरक्षा बल रांची थाना प्रभारी सुमन झा के अनुसार अभी तक बंद समर्थकों ने रेल सेवा को प्रभावित नहीं किया है। क्रॉसिंग के पास आरपीएफ बल की तैनाती कर दी गई है। अभी तक रांची लोहरदगा रांची पैसेंजर का इस रूट से नियमित परिचालन हो रहा है। इसके अलावा कांके चौक पर जाम लगाया गया। इसके चलते रांची पतरातू मार्ग पर आवागमन बाधित हुआ है। वही घटना के बाद नगड़ी थानेदार को सस्पेंड कर दिया गया है। उनकी जगह 2018 बैच के रोहित को थानेदार बनाया गया है। झारखंड को आज मिल सकता है नेता प्रतिपक्ष। लंबे इंतजार के बाद झारखंड विधानसभा को नेता प्रतिपक्ष मिल सकता है। शाम सात बजे रांची में बीजेपी विधायक दल की बैठक बुलाई गई है, जिसमें यह फैसला लिया जा सकता है। बैठक में केंद्रीय नेताओं के भी शामिल होने की बात कही जा रही है। बता दें, भाजपा विधायक दल का नेता कौन होगा, इसको लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। मांडू विधायक जयप्रकाश भाई पटेल के दिल्ली में केंद्रीय नेताओं से मुलाकात के बाद पार्टी के अंदर तरह तरह की चर्चाएं होने लगी है। हालांकि आज शाम भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की बैठक में नेता के नाम पर मुहर लगाने की संभावना जताई जा रही है। वहीं बाबूलाल मरांडी के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद यह कयास लगाया जा रहा था कि विधायक दल के नेता का नाम नए सिरे से तय होगा और इसको लेकर बाबूलाल मरांडी ने पिछले दिनों केंद्रीय नेतृत्व को भी विधायक दल के नेता के पद पर किसी दूसरे व्यक्ति को नामित करने का आग्रह किया था।
माकपा नेता की हत्या से आक्रोश, शव के साथ सड़क जाम। माकपा नेता subhas Munda की हत्या के विरोध में आक्रोशित लोगों ने शव के साथ रांची गुमला मार्ग को जाम कर दिया। हालांकि पुलिस अपराधियों को गिरफ्तार करने के लिए जोर शोर से काम कर रही है। आधा दर्जन से ज्यादा भूमाफियाओं को पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं रांची एसएसपी ने मामले में कार्रवाई करते हुए नगरी थानेदार को निलंबित भी कर दिया है। बता दें, बुधवार की रात आक्रोशित भीड़ को समझा बुझाकर रांची डीआईजी और एसएसपी ने वापस भेज दिया था और देर रात ही subhas Munda का पोस्टमार्टम भी रिम्स में करवा दिया गया था। लेकिन जैसे ही गुरुवार की सुबह सुभाष का शव दलादली पहुंचा, स्थानीय एक बार फिर आक्रोशित हो गए। उन्होंने सड़क पर उतरकर सुभाष के शव के साथ रांची गुमला मार्ग को पूरी तरह से जाम कर दिया। मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती किया गया। रांची पुलिस के कई अफसर मौके पर पहुंच भीड़ को समझाने का प्रयास करते रहे। उधर रांची अन्य इलाके रातू, पिस्का मोड़ और मांझी सहित अन्य क्षेत्रों में भी आक्रोशित लोगों ने जाम कर दिया। नगरी रेलवे ट्रैक को भी लोगों ने जाम कर दिया है। झारखंड सरकार ने लिखा केंद्र को पत्र, मलेरिया फैलाने वाले मच्छरों पर नहीं होता डीडीटी का असर। झारखंड में मलेरिया के मच्छर मरते नहीं हैं। मलेरिया के मच्छर मारने से मर भी जाते हो, पर मच्छरों को मारने के लिए जिस कीटनाशक का प्रयोग झारखंड में किया जाता है उससे तो मच्छर बिल्कुल भी नहीं मरते। दरअसल ये चौंकाने वाला खुलासा झारखंड सरकार और national institute of malaria research के एक रिसर्च में हुआ है। इन रिसर्च में पाया गया है कि झारखंड में मलेरिया के मच्छरों पर डीडीटी के छिड़काव का कोई असर नहीं होता। गौरतलब है कि झारखंड देश के उन राज्यों में से एक है जहां हर साल बड़ी संख्या में मलेरिया के केस मिलते हैं। Jharkhand vector borne disease control के आंकड़े के अनुसार वर्ष 2018 से लेकर 30 जून 2023 तक एक लाख पचास हज़ार तीन सौ पंचानवे की संख्या में मलेरिया के मरीज मिले हैं। मलेरिया और मच्छर जनित बीमारियों को काबू में रखने के लिए सरकार डीडीटी चार प्रतिशत का बड़े पैमाने पर छिड़काव कराती है। रिम्स के कई विभाग से गायब मिले डॉक्टर, शोक का जारी। रिम्स निदेशक डॉक्टर राजीव कुमार गुप्ता ने बुधवार को कई विभागों का औचक निरीक्षण किया। इसमें कई विभागाध्यक्ष ड्यूटी से गायब मिले। इनमें फिजियोलॉजी, एनाटॉमी और पीएसएम विभाग शामिल हैं। निरीक्षण के दौरान न ही विभागाध्यक्ष मौजूद थे और न ही ड्यूटी में तैनात कोई डॉक्टर ही दिखाई दिए। रिम्स निदेशक ने इन विभागों के एचओडी व अन्य डॉक्टरों को शो का जारी कर 24 घंटे के अंदर जवाब देने को कहा है। बता दें, रिम्स के माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री विभाग के निरीक्षण में सभी एचओडी और डॉक्टर ड्यूटी पर दिखे। कई अन्य विभागों के अंदर चिकित्सकों और कर्मियों को ड्यूटी में न देख निदेशक भड़क गए।
नेतरहाट आवासीय विद्यालय में दाखिला के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में सत्र 2023-24 दाखिला के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। कक्षा छः में नामांकन के लिए इच्छुक छात्र 31 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। एडमिशन प्रवेश परीक्षा के आधार पर ही होगा। कुल 100 छात्रों का चयन किया जाना है। इसमें चयनित छात्र बारहवीं तक की पढ़ाई सीबीएसई बोर्ड के माध्यम से कर सकेंगे। हालांकि चयन से पहले छात्रों को मेडिकल टेस्ट से भी गुजरना होता है। बता दें, इस परीक्षा में शामिल होने के लिए छात्र की उम्र 10 से लेकर 12 साल के बीच होनी चाहिए। साथ ही वे पाँचवीं पास हो। आवेदन ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों ही मोड में जमा करने होंगे। इच्छुक उम्मीदवार नेतरहाट विद्यालय डॉट कॉम वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। केओ कॉलेज गुमला में छात्रों का उग्र आंदोलन। इंटरमीडिएट की पढ़ाई चालू करने की मांग को लेकर केओ कॉलेज गुमला में छात्रों ने उग्र आंदोलन किया। कॉलेज के मुख्य गेट में तालाबंदी कर सड़क जाम कर दिया। इसके साथ ही प्राचार्य को कमरे में भी बंद कर दिया। कॉलेज प्रशासन अपने जीत पर अड़ा हुआ है। कॉलेज में इंटर की पढ़ाई बंद कर दिया है। इससे हजारों छात्रों का भविष्य दांव पर है। गुमला के दूसरे कॉलेजों में छात्रों का नामांकन भी नहीं हो रहा है। बता दें कि कार्तिक उरांव महाविद्यालय गुमला में इंटर की पढ़ाई नहीं होने से छात्रों में आक्रोश कम होने का नाम नहीं ले रहा। बुधवार को जिले के सभी छात्र संगठनों के छात्र नेताओं ने बैठक कर संयुक्त रूप से इस लड़ाई में भाग लेने का निर्णय लिया था। छात्र नेताओं का कहना है कि कॉलेज प्रशासन की मनमानी व हठधर्मिता से कॉलेज में इंटर की नामांकन की प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। गिरिडीह में महिला को पीटा और कपड़े फाड़कर रात भर पेड़ में बांधा। गिरिडीह जिले के सरिया थाना क्षेत्र में एक महिला के साथ मारपीट कर उसके कपड़े फाड़ पेड़ से बांधने का मामला प्रकाश में आया है। घटना की सूचना मिलने के बाद सरिया पुलिस मौके पर पहुंची और महिला को मुक्त कराकर उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया है। इस मामले में पीड़िता महिला ने कुछ लोगों के नाम भी पुलिस को बताया है। यह घटना बुधवार रात ग्यारह बजे की है। पीड़ित महिला के अनुसार रात में किसी व्यक्ति ने फोन कर उसे घर से बाहर बुलाया था। बाहर आने पर दो युवक घर के बाहर खड़े मिले, जिन्होंने उसे अपनी बाइक पर बैठाया और घर से लगभग एक किलोमीटर दूर ले गया, जहां उसकी पिटाई कर शरीर में पहने वस्त्र को फाड़ दिया और उसे यूकेलिप्टस के पेड़ में बांध दिया गया। उक्त महिला रात भर पेड़ में बंधी रही। पीएम ने झारखंड को दी 1607 किसान समृद्ध केंद्र की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को एक लाख पच्चीस हजार प्रधानमंत्री किसान समृद्ध केंद्र का उद्घाटन किया। मुख्य कार्यक्रम राजस्थान के सीकर में हुआ। वहां से ही प्रधानमंत्री ने देश भर के किसान समृद्ध केंद्र का उद्घाटन किया। इसका सभी केंद्रों में ऑनलाइन प्रसारण भी हुआ है। झारखंड में 1607 किसान समृद्ध केंद्र खोले गए हैं। इन केंद्रों पर उद्घाटन समारोह में भाग लेने के लिए कृषि विभाग के अधिकारी और किसान उपस्थित थे।
किसानों में काफ़ी उत्साह देखा गया। एक ही छत के नीचे किसानों को तमाम तरह की सुविधाएं मुहैया कराने के लिए किसान समृद्धि केंद्र खोले गए हैं। इन केंद्रों पर किसानों को खाद, बीज और कृषि उपकरण से लेकर मिट्टी की जांच की सुविधा भी मुहैया कराई जाएगी। प्रथम चरण में राजधानी रांची समेत सभी जिलों के प्रखंड और प्रमुख स्थानों पर पीएमकेएसके खोले गए हैं। पाकुड़ में आदिवासी महिला संग सामूहिक दुष्कर्म मामला झूठा। पाकुड़ के अमड़ापाड़ा थाना क्षेत्र के एक गांव के पास महेशपुर थाना क्षेत्र के रहने वाली छत्तीस वर्षीय आदिवासी महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला झूठा निकला। महिला का मेडिकल के अलावा यूपीटी यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट भी कराया गया। मेडिकल रिपोर्ट में दुष्कर्म की पुष्टि नहीं हुई। यूपीटी रिपोर्ट भी निगेटिव आया है। बता दें, मेडिकल रिपोर्ट मिलने के बाद पुलिस ने राहत की सांस ली है। पुलिस अब महिला के प्रेमी की तलाश में है। प्रेमी को पकड़ने के बाद मामला और भी स्पष्ट हो जाएगा। महिला ने अपने प्रेमी समेत 10 से 12 युवकों के विरुद्ध दुष्कर्म की प्राथमिकी दर्ज कराई थी। हर्ष जोहार के जरिए झारखंड की संस्कृति सीख रहे विद्यार्थी। झारखंड के कई स्कूलों में लागू हर्ष जोहार पाठ्यक्रम के जरिए यहाँ के विद्यार्थी झारखंडी संस्कृति भी सीख रहे हैं। राज्य सरकार ने कक्षा एक से कक्षा बारह तक सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित कर इसे शुरू किया है। इस पाठ्यक्रम में झारखंड के प्रासंगिक क्षेत्र और संस्कृति की झलक है। लोक कथाओं, वास्तविक अनुभवों, क्षेत्रीय गतिविधियों को एकीकृत किया गया है, जिससे बच्चे रूबरू हो रहे हैं। इस पाठ्यक्रम को बदलते समय के अनुरूप नए तरीके से डिजाइन किया गया है, जो हमेशा खुश रहने की गतिविधियों से शुरू होगा और संकल्पना और अभिव्यक्ति के साथ समाप्त होगा। धन्यवाद।